A man in ballon rising vertically with an acceleration of 4.9 meter per second square releases a ball 2 second after the ballon is let go from the ground. The maximum height above the ground reaches by the ball is one of four options देगोचा कुश्यन मा. यो कुश्यन लाई solve गर्षा मामी 2 पार्ट मा. पर्षा मा बैलोन को motion एर जो 2 second गोलागी रा 2nd पार्ट मा जोती हेरा बैलोन बड़ा man ले ball लाई रिलीज गर्षा आप्टा 2 second बिचाडी ball को motion लाई calculate गर्षा मुश्यन गर्षा मुश्यन सबसर यो ground level एस पड़ा योटा बैलोन सबसर आटे एर बैलोन यो बैलोन मा मामा जो बसे गर्षा ग्राउन बड़ा बैलोन रिलीज जुदा खेरी बैलोन को initial velocity होंच जीरो मिटर पर सेकिन बैलोन को वर्टिकल ली अपड़ तिर्या को acceleration देगोशा कोईशन मैं ये को बैलोन 4.9 मीटर पर सेकेंड स्कुआर रा 2 second बिचाडी 2 second बिचाडी फ़स्ट माँ बैलोन को पोजिशन रा वैलसिटी लाँ भाइन यो अरो सबस्वारा बैलोन आप्टर रिलेजिंग फ्रम दी ग्राउंड 2 second बिचाडी ये पोईट माँ पुक्षा बने जसको आएट सी ग्राउंड बढ़ा H रा यो पोजिशन मा बैलोन को अपड़ तिर्या को वैलसिटी V चाबने अपड़ फर्स्ट मा यो H रा V को वैलोला क्यालकुएट गरों इसको लागी V इकोड़ लेखना सक्षों U प्लस 80 जाएट बैलोन को इनिशियल वैलसिटी तियो 0 अपड़ तिर्या को अस्सेलेरेशन चाए 4.9 रा duration of time से अलिगो लागी 2 सेकेंड देसा बैलोन को अपड़ तिर्या को वैलसिटी V आयो 4.9 इनिटो 2 दाट इस 9.8 मीटर पर सेकेंड बैलोन यो ए पोजिशन मा होदा हेरी अपड़ 2 सेकेंड एसको वैलसिटी रहिशा 9.8 मीटर पर सेकेंड इन अपड़ डाइरेक्शन एन दा हाइट एटन बाइटी बैलोन इस गिवन बाइ h इकवाल डू ut प्लास 1 बाइटी स्क्वार किना बने जुन असेलेरेशन देखो चो यो ग्राबिटी को एसेलेरेशन ला ओबर कम बाइड देखो तेवरा डारेक्ली आएट निकालन बाइटी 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 स्क्वार यू जीरू दाइटी टोटल इस जीरू बाहिए आलो प्लास 1 बाइटी स्क्वार अचलेरेशन चा वर्टिकल यो पर देखो 4.9 इन्टु दूरेशन अब टाइमचा 2 तही बार 2 स्क्वार शॉल बारी बने 2 रा स्क्वार कैंसल बार इसको वैलू आउदर रहेश 9.8 मिटर इट मिज ग्राउन बार बालून रिलीज गारे पासी 2 सेकन बिचादी बालून ले अटेन गारे को हाइटा आयो 9.8 मिटर एन बालून को वैलसिटी रहेचा 9.8 मिटर पर सेकें इन अपवार डिरेशन अब मैन ले बाल बाल रिलीज गार बाने अब यो पोजिशन ब बाल आयो बाल रिलीज गाता है मैन ले बाल को वैलसिटी बाने को बालून को वैलसिटी रहे उंच ग्राव रहें देन इनिस्यल वैलसिटीअप दी बाल हुद रहेची 9.8 मिटर पर सेकें नहीं इनिशियल पोजिशन अब दी बॉल दाट इज चनॉट इकोल तु 9.8 मिटर ने आइट माधीश रगा अचलेरेशन अब बाल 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 रिलिज वाय बाल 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 वाने गता फ्रीली अर माधीश देन, acceleration acting on the ball is equal to acceleration due to gravity जोनचे, downward तिरा लागने बार, इसको बालो लिंचो, minus 9.8 meter per second square When man releases the ball from the balloon, then the initial velocity of the ball is also 9.8 meter per second in upper direction That's why, the acceleration due to gravity is minus 9.8 meter per second square ए पोजिशन बड़ बालोन लाई release गरेगो सहबने सबसरा, balloon initially A position माँच, एसको initial velocity बानेको 9.8 meter per second ले अपर तिराला आएको सह बाने, अब बाल ले कती height attain गर सहरा, release गरेगो सहड़ी जो A point देखी, ball release गरेगो सहरी, कती height माथी पुक सहला, ball एसलाइक अपकोबेट गर नक लागी, हमला थाऊच, इनिशियल ले यू velocity ले बाल को velocity उन्वर्षा, B को बालो 0, it means, ball ले, after releasing from the A point, L ले attain गरने height like S लेखे मने, relation निकाला सक्षू, B square equal to U square minus 2 Gs, ball को motion vertical यू अपवाड़ती रहाच, ते बारा minus 2 Gs, जा देखेर ball maximum height माँ पुक सहरीज भाय पीछाड़ी, ये देखेर ball को velocity उन्च, 0, ते बार, 0 को square, equal to release गता अखेरी ball को velocity च, 9.8, ते बार, U square गोड़ हमा 9.8 को square, minus 2 into acceleration due to gravity, 9.8 रब, ball ले attain गरने maximum height, H, इस बार, solve भारी भाने, 2 into 9.8 into H equal to 9.8 को square, ये square, 9.8 ते गैंसल भाय अले होटा, देरफ़र, H equal to 9.8 by 2, which is equal to 4.9 meter, ball लाई, जाती खिरो, man ले, ball बार, ए पोजिशन देखे, रिलीज गरो, ये ball ले, 18 गरने height उन्ट रहेश, 4.9 meter, इट मींज, ball बाड़ा ball लाई, रिलीज गरो भारी पाची, 1st मा, 4.9 meter माथी बुख दोरीश, अनिमात्रे, फल गरा, तलाहो दोरीश, अब, ball को maximum height from the ground सो देगा सा बने, maximum height attain by the ball निकाल परो बने, H max को value होँच टोटल, इनिशाली ball को position देओ, H not, ground देखी, H not height बाड़ा release गरेगो थीओ, ball लाई, रब, ball ले, इट्साल रिलीज गरी पाची, attain गरने height आयो, 4.9 meter, maximum height of the ball from the ground बने, ground देखी, ये point को height, 9.8 meter, रब, यो release गरे पिछाडी, ball ले attain गरने height बने को, 4.9 meter, इस वे टोटल, height of the ratio, H not, plus H, H not, initial position of the ball, 9.8, plus height attained by the ball, which is, 4.9 meter, therefore, maximum height attained by the ball from the ground is, 9.8 plus 4.9, which is equal to, 14.7 meter, ये question को correct, option of the ratio, option B, 14.7 meter.